दोस्तो आज तक आपने जीवन में बहुत सारे अजीबों गरीब जीवजन्दू को देखा होगा लेकिन आज हम आपको दुन्या के कुछ ऐसी विच्चितर जानवरों के बारे में बताने वाले हैं जिसे देखकर आपके रोंग्टे खड़े हो जाएंगे इस तरह के जानवर आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा ये बहुत ही रेर एनिमल्स हैं जिसे धर्ती पर बहुत ही कम देखा गया है तो चलिए जानते हैं इन जानवरों के बारे में नमबर एक पर है रेड इस्पिटिंग कोबरा आफरीका के जंगलों में पाई जाने वाले ये रेड इस्पिटिंग कोबरा नाजा पैलिडा की एक प्रजाती है ये देखने में लाज रंके क्यूट दिखाई देते हैं लेकिन वास्तों में यह जितने क्यूट दिखते हैं उससे भी कहीं जादा खतरनाक होते हैं आम तोर पर यह रात में जादा दिखाई देते हैं यह साप खत्रा महसूस करने पर जोड़ से फूंकारता है और अपने दुस्मन के चहरे पर जहर को स्प्रे करता है इसका जहर इतन कई तरह के मचलियों को देखा होगा लेकिन अब मैं आपको जिस मचली के बारे में बताने वाला हूँ उससे देखकर आपके होस उट जाएंगे यह दुन्या के सबसे खतरनाक मचलियों में से एक है क्योंकि यह बहुत ही खतरनाक और आकरामक है यह मचली पांच फीट को भी कच्च चबा जाती है कुछ लोगों का तो यह भी मानना है कि यह मचली इंसान को भी आसानी से खा सकती है तीसरे नमर पर है आर्में नोर्थ आफरीका के जंगलों में पाए जाने वाला यह बहुत ही रेर जानवर है क्योंकि यह जानवर आम तोर पर दिखाई नहीं देता ये एक छोटा और क्यूट जानवर है जो ब्राउन और वाइट कलर का होता है लेकिन कहा जाता है कि ठंड के मौसम में ठंडी लगने के कारण इनका रंग पूरी तरह सफेद हो जाता है सफेद रंग होने की वज़े से इने खत्रा मैसूस होने पर ये अपने आपको वर्फ में चिपा लेते हैं ये जानवर देखने में भले ही बहुत छोटे और क्यूट दिखते हैं लेकिन ये बहुत ही अग्रेसिव और खतानाक होते हैं ये अपने से बड़े से बड़े जानव पर है जिसे देखकर कोई भी अपनी आखों पर विश्वास नहीं कर पाता इसे ग्रेट ब्लैक पैरेंट के नाम से भी जाना जाता है यह ज्यादा तर नियू गिनी आइलेंड जैसी जगहों पर पहे जाते हैं यह तोता सांदर ब्लैक कलर का होता है इसकी खास बाती है कि इसक अब बारा लाग से बीसलाक रुपध tav की होती है और इसके सर पर कठोर बोन होता है हॉन पक्षी के सीर पर काली पटी बनी होती है यह पक्षी पीड के तनों के बीच अपना घोसला बनाते हैं ये पक्षी जोड़ों में रहना ज्यादा पसंद करते हैं और आपको ही जानकर हैरानी होगी कि हौन बिल नाम की ये पक्षी ज्यादा तर भारत और भुटान में ही पाया जाता है पेड़ों में घोसला बनाने के बाद ये उसे के बारे में आपको जरूर बताऊंगा और वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद